Hey everyone, good morning. तो आज हम लोग एज़ यूजुअल अपना दिन शुरू किया है और यहाँ पे मम्मी ना थोड़ा सा क्लीनिंग करते हुए, ऐसा नहीं है कि मेड काम <laughs> नहीं करती है, लेकिन क्या होता है ना, कुछ जो हिडन प्लेसेस होते हैं ना, वो लोग बिना आगे आगे से करके निकल जाती हैं। तो पीछे पीछे के जो ये चीज़ें रह जाती हैं ना, वो रह ही जाती हैं, तो वो तो हमें ही करना पड़ता है। तो वही है, फिर दो तीन दिन में एक बार हम लोग ही थोड़ा आगे पीछे करके कर लेते हैं। जैसे अब टेबल का कवर उतारा है तो उसका वो उसको क्लीन करते हुए टेबल को दूसरा क्लॉथ लगाना है तो वो धोने में डाल दिया। तो ये सब काम तो डस्टिंग वगैरह तो हमें करना ही पड़ेगा, तो हम वही कर रहे हैं। और अभी वही सुबह के सात साढ़े सात हो रहे होंगे और <laughs> यहाँ पे मैं पूरी तरह से टेबल को चमका रही हूँ अच्छे से, क्योंकि ना वो डस्टी रह ही जाता है। और यहाँ पे ना बहुत डस्ट है असम में ना, इतना ज़्यादा डस्ट है ना, मतलब डेली डस्टिंग करते हैं हर चीज़, तब भी इतना ज़्यादा आता है। अभी देखो मम्मी झाड़ू लगा रही है, सुबह सात साढ़े सात बजे हैं। उसके बाद एक बारी नौ बजे या साढ़े आठ नौ बजे फिर मैं लगाऊंगी, क्योंकि हमारी डॉग भी है ना, तो वो भी अगर घूमती है इधर उधर उसके भी बाल बहुत शेड होते हैं। तो एक बार नौ साढ़े नौ बजे झाड़ू लगेगा, पूजा करने से पहले लगाएंगे हम लोग। तो उसके बाद फिर मेड आएगी, वो सफाई करेगी दस साढ़े दस अगर वो आती है तो। फिर आफ्टरनून खाना खाने से पहले एक बार झाड़ू लगाती हूँ, खाना खाने के बाद झाड़ू लगाती हूँ। तो मतलब हम लोग ना दिन भर में, दिन दिन में ही चार से पाँच बार सफाई कर लेते हैं। तो अभी ये मैंने टेबल क्लॉथ चेंज किया है, बिल्कुल फ्रेश, जैसे कि मैं आप मेरे ब्लॉग्स में देख ही रहे होंगे कि ना मुझे सफाई का बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन है सच में। हर चीज़ ना साफ़ रहनी चाहिए, कभी भी कहीं पे भी ना मैं हाथ लगाऊँ और मिट्टी मुझे लगती है ना या डस्टी है, बड़ा गंदा लगता है। ये बीन्स हम लोग ने रात को काट के रख दी थी तो वो बनाने के लिए, नहीं तो पानी छोड़ रही थी, तो यहाँ से सब समेट दिया। आज है एक्चुअली बच्चों की पीटीएम और मुझे जाना है, और साथ में मेरा आज एक केक ऑर्डर भी है। तो मैं आई हूँ अब किचन में। केक मैं पहले से ना चढ़ा के गई थी, ओवन में है केक। ये अचानक से मुझे ना गाने सुनने का भूत सवार हुआ है, मैं बोर हो रही थी थोड़ा, तो मैंने कहा चलो थोड़ा साथ साथ गाने सुनते हैं काम करते करते। और केक देखो कितना बढ़िया बना है, एकदम बढ़िया केक फ्लैट बना है। और जब तक अब ये ठंडा होगा तो मेरा ना बेसिक केक का जो स्पॉन्ज का काम है ना वो सुबह सुबह कर देती हूँ। और ये आज का ऑर्डर भी है, पीटीएम भी है, थोड़ा मार्केटिंग भी करना है, ग्रोसरी वगैरह लेने जाना है, तो आज का दिन बहुत बिज़ी रहने वाला है। तो अब ये हो गया। बीच में मुझे पता नहीं क्या हुआ, गाना चेंज करने का कुछ समझ नहीं आ रहा था, वो गाना पसंद नहीं। और हाँ, अब साथ में ना मेरा केक का वीडियो भी मुझे बनाना है, तो वो वीडियो शूट कर रही हूँ अब मैं इस तरह से केक का वीडियो भी।
अब इसके बाद नहा लिया मैंने और मेरा ना थर्सडे का फास्ट होता है, ये ब्लॉग थर्सडे का है और थर्सडे का मेरा फास्टिंग भी होता है, तो मैं नहा के पूजा वगैरह कर चुकी हूँ। उसके बाद अब मैं आई हूँ अपने कपड़े आयरन करने। ये मैंने नया कुर्ता सेट मंगवाया लिबास का मिंत्रा से, और ये देख रहे हो आप कितना प्यारा कलर कॉम्बिनेशन है, प्योर कॉटन है। ट्वेल्व हंड्रेड समथिंग का कुर्ता आया है जिसमें चुन्नी भी है। मैंने आज तक कभी ना हॉल वीडियो शेयर नहीं किए ज़्यादा, लेकिन मैं फ्रैंकली स्पीकिंग मिंत्रा से ही अपने सारे कुर्ता सेट्स लेती हूँ और जो मैं ये टी शर्ट्स और थ्री फोर्थ या लोअर पहनती हूँ वो सारे मेरे मैक्स के होते हैं। तो आप अगर कभी चाहेंगे तो मैं आपके साथ हॉल शेयर करूँगी, क्योंकि मैं अक्सर ख़रीदती रहती हूँ कुर्ता सेट्स, कुर्ता। यहाँ पे आसपास ना कोई मार्केट नहीं है तो इसलिए मैं ऑनलाइन ही मंगाती हूँ। और ये ना बीच में मुझे पता चला कि आयरन गर्म ही नहीं हो रही, मैं करने बैठी थी प्रेस, प्रेस गर्म ही नहीं हो रही, अब क्या करें। तो मैं प्लग पॉइंट हटा के हर तरह से चेंज, मैंने अडॉप्टर लगा रखा था उससे भी नहीं हो रहा है, अब वापस इसको डायरेक्ट लगाया ये भी नहीं। अच्छी खासी फिलिप्स की प्रेस को बैठे बैठे पता नहीं क्या हो गया। तो अभी मैं इस प्रॉब्लम में हूँ। बीच में आए मेरे पापा देखने के लिए कि शायद <laughs> मुझे प्रेस ठीक से ऑन ऑफ़ करना नहीं आता है, तो वो चेक करने आए हैं कि, लेकिन वो गर्म हो ही नहीं रही थी, हो सकता है कोई तार वार निकल गया होगा। तो अब सब उस एक प्रेस अभियान में लग गए हैं और मम्मी ने मुझे ना निकाल के दिया है बेड के अंदर से एक पुराना रखा हुआ प्रेस। तो चलो, पुरानी रखी चीज़ ना हमेशा काम आती है, हमेशा। तो अब वो वाला आयरन काम आया मस्त एकदम, और ये भी सेम मॉडल है एकदम, लेकिन ये है कि पुराना है और काम कर रहा है। तो अब मैं इसको पूरी तरह अच्छे से प्रेस कर लूँगी, क्योंकि मेरे अंदर एक और प्रॉब्लम है, मैं बिना प्रेस के कपड़ा नहीं पहनती, तो इसलिए मैं नहा के पहले नॉर्मल कपड़े पहन लेती हूँ, फिर आराम से प्रेस प्रूस करके बिल्कुल सलीके से फिर पहनती हूँ। चाहे मैं घर में भी होती हूँ ना, तो रेगुलर डेली अपने कपड़ों को पहले आयरन करती हूँ। तो क्योंकि इतना टाइम नहीं है कि मैं कपड़े जब धुलते हैं तो डेली हम बैठ के आयरन करने लगे, इतना बिल्कुल बिल्कुल भी टाइम नहीं है। तो इसलिए जिसको जो कपड़ा पहनना है वो निकालो, क्योंकि हर कोई तो आयरन करके नहीं पहन रहा ना। एक मेरे अंदर ही ये ऑब्सेशन है तो मैं ही पहनती हूँ। मैं इवन अपने टी शर्ट्स को भी प्रेस करती हूँ। तो अभी ये प्रेस हो गया और मैंने चेंज भी कर लिया। ये देखिए मस्त लग रहा है ना, फिटिंग बहुत अच्छी है सही में इसकी ना, कुछ नहीं इसको करवाना पड़ा बिल्कुल भी, एकदम परफेक्ट आर्मोल्स आए हर तरफ से। और अब मैं रेडी होने लग गई। यहाँ पे मैं सबसे पहले लगा रही हूँ सनस्क्रीन, और 11 बज चुके हैं, ग्यारह ग्यारह दस हो रहे हैं शायद, और साढ़े ग्यारह तक हमें निकलना है पीटीएम के लिए। अब मैंने लिया बीबी क्रीम। वैसे मैं छः महीने में एक बारी बीबी क्रीम लगाती हूँ, और वो भी जब लगाती हूँ या तो वो गुम चुकी होती है या वो ख़त्म हो चुकी होती है। अभी मुझे ज़रा सी बीबी क्रीम उसमें से निकली है, थोड़ा सा ना अंडर आई लगा रही हूँ, क्योंकि स्पेक्स लगाने की वजह से ना थोड़े बहुत तो डार्क लगते ही हैं।
आई अंडर आई ना तो उसके बाद अब थोड़ा सा कॉम्पैक्ट। और वैसे अगर आप देखोगे ना मेरा मेकअप सेंस बिल्कुल भी नहीं है, मैं मेकअप कुछ भी नहीं करती क्रीम लगाने के अलावा। हाँ लेकिन कुछ भी हो या ना हो काजल ज़रूर लगाती हूँ <laughs> ये तो है। काजल लगा लिया, अब साथ में ये लैक्मे का लिप लव है, ये लगा रही हूँ क्योंकि मॉइस्चराइज़ करना ज़रूरी है। साथ में थोड़ा सा इसी से ना चीक्स पे से टिंट दे दिया, बढ़िया नेचुरल लगता है। अब कॉफ़ी ब्राउन लिपस्टिक लगाई है और मेरा मेकअप हो गया। बाल बांधे नॉर्मल एज़ यूजुअल अपना क्लॉ क्लिप लगाया जो कि मुझे बहुत पसंद रहती है इस तरह का। और थोड़ा सा बाल साइड से लूज़ कर दिए क्योंकि बहुत खिंचे खिंचे बाल अच्छे नहीं लगते। और अपना एज़ यूजुअल पॉकेट में रखे हुए हैं टिक टैक्स, वो लगा रही हूँ। चलो हो गए जी हम रेडी बिल्कुल बच्चों की पीटीएम में जाने के लिए। अच्छे से बन के जाना होता है। हाँ ये कैसे भूल सकती हूँ, बॉडी मिस्ट तो लगाना ही भूल गई, ये भी लगाना है तो एंगेज का बॉडी मिस्ट। चलो जी हो गया। अब लास्ट में दुपट्टा। वैसे जनरली मैं कुर्ता सेट्स जो मंगाती हूँ ना विदाउट दुपट्टा मंगाती हूँ, लेकिन इस पर ही पता नहीं मुझे क्या शौक़ चढ़ा, मैंने दुपट्टा के साथ मंगाया और अच्छा भी लग रहा था। पहले मैंने मंगाया तो साइज़ बड़ा था, फिर ये लार्ज साइज़ लिया, पहले मैंने एक्सेल मंगवा लिया था बट ये फिर लार्ज लिया। और ये मेरा फाइनल लुक दुपट्टे के साथ, बढ़िया लग रहा है ना। तो अगर आप चाहते हो ना कि मैं हॉल वीडियोस करूं, क्योंकि मैं बहुत सारे कुर्ता सेट्स मंगाती हूँ, तो आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और चेहरा भी मस्त चमक रहा है, कपड़े भी मस्त चमक रहे हैं। तो चलो अब school के बाद हम लोग गए जियो स्मार्ट, क्योंकि हम लोगों को लेने थे कुछ ग्रोसरीज़। मेरे आ, कुछ रिलेटिव्स आ रहे हैं वीकेंड पे, तो इस वजह से मुझे ग्रोसरीज़ लेने थे। छोटा मोटा सामान तो किचन का हमेशा ख़त्म हुआ ही रहता है, कितना भी ले लो ख़रीद लो, रोज़ भी चले जाओ, ख़त्म ही हुआ रहता है। तो वो सब तो हस्बैंड ले ही रहे हैं, क्योंकि मैं पहले से ना लिस्ट बना के उनको व्हाट्सअप कर देती हूँ और वो सारा सामान ले लेते हैं। अब मेरी नज़र पड़ी ऐसी चीज़ पे जो मुझे मार्केट में सब्जी वालों के पास नहीं मिलता, वो है मशरूम। मशरूम यहाँ पे ना आसाम, हम लोग गुवाहाटी में रहते हैं ना, तो यहाँ पे नॉर्मल सब्जी वालों के पास मशरूम्स नहीं मिलते, बट यहाँ दिखे तो मुझे ना मतलब रहा नहीं गया, मैंने दो पैकेट उठा लिए। मटर मशरूम बहुत पसंद है हम सबको। तो दिल्ली में तो हम लोग एक हफ्ते में शायद दो दो बारी खाते थे, पता नहीं हर चीज़ में मशरूम डालते थे, बट यहाँ नहीं मिलते हैं। तो चलो दो साल से तो मिल ही नहीं रहे थे, अब मिले हैं तो ले लिए मैंने। तो उसके बाद बस ये फाइनल बिस्किट्स वगैरह कुछ लिए और बिल कराया, घर आ गए। अब आते ही सबसे पहले मैंने क्रीम बीट किया, सब कुछ किया, अपना अरेंज किया और केक बनाने लग गई, क्योंकि शाम को पाँच साढ़े पाँच बजे केक देना है। और बनाना भी चॉकलेट केक है, तो एकदम परफेक्टली मैं ये बना रही हूँ अपना केक। और पैरों में इतना दर्द हो रहा है ना, पहले सुबह का काम, उसके बाद केक बनाया, फिर उसके बाद बच्चों के school, फिर shopping और घर आके चॉकलेट केक। और केक मुझे देना भी पाँच साढ़े पाँच बजे हैं, तो मैं ना आफ्टरनून से पहले पहले तक काम ख़त्म कर लेती हूँ, नहीं तो बहुत स्ट्रेस्ड हो जाता है। और ये है केक का फाइनल लुक, लग रहा है ना बढ़िया, ये भी आपको वीडियो चैनल पे मिलेगा। तो चलो आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं। उसके बाद मैं जम के खाना खा के सो गई आराम से, और शाम को उठी तो बस बच्चों के साथ ऐसे टाइम पास कर लिया और केक डिलीवर किया, थोड़ा बहुत पढ़ा लिया। तो चलो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.